हेलो, तो यहाँ पे आप देख सकते हो 40 का 400 कैसे हो सकता है, इसके पीछे का लॉजिक क्या होने वाला है एंड इसे क्या बोलते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप कुछ चीज़ 40 रुपीज़ पे परचेस कर रहे हो तो क्या वो 400 पे हो सकता है? तो इसका जवाब है येस एंड नो। अभी आप पूछो कि येस एंड नो में लॉजिक कैसे, तो चलिए आपको पूरा डिटेल में मैं आपको इसका लॉजिक समझाता हूँ कि ये लॉजिक कैसे काम करता है एंड इसके पीछे का हर एक चीज़ कैसी कैसी होती है। सबसे पहला चीज़ आपको ये पता होगा कि हीरो एंड ज़ीरो, ठीक है, अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको शॉर्ट में बता दूंगा, लेकिन हीरो ज़ीरो का सिंपल सा मीनिंग है कि आपका जो आपने वैल्यू लिया है, एक तो वो हीरो हो जाएगा या फिर ज़ीरो हो जाएगा। सिंपल जवाब, अगर आप दस रुपये का चीज़ परचेस करते हो तो ये दस रुपये ज़्यादा से ज़्यादा कितना हो जाएगा, फिफ्टी रुपीज़, हंड्रेड रुपीज़, <coughs> ठीक है, या तो फिर ये कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। अब आपने लगाया कितना है, दस रुपया, आपका मैक्सिमम लॉस कितना होगा, दस ही रुपये होगा, लेकिन प्रॉफिट कितना होगा, ट्वेंटी होगा, थर्टी होगा, फोर्टी होगा, जितना भी मोमेंटम मिलेगा उतना सब आपका प्रॉफिट हो सकता है। आप जहां तक होल्ड कर सकते हो, जितना आपका कैपेसिटी है वहां तक। इसे बोलते हैं सिंपल में हीरो जीरो। अब हीरो जीरो को लेने का लॉजिक कैसे काम करता है वो हम देखेंगे। तो हीरो एंड जीरो, ठीक है, एग्जाम्पल के साथ भी आपको समझाऊंगा, हर एक चीज मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। यहाँ पे हीरो जीरो यहाँ पे काम कैसे करेगा। अब इसके पीछे का लॉजिक, हाँ ये देखिए, यहाँ पे देखिए, ये मोमेंटम आप देखिए, अभी सही से मोमेंटम आ चुका है यहाँ पे। अगर आपको हीरो जीरो वाले दिन, मतलब हीरो जीरो होता है एक्सपायरी वाले दिन, एंड एक्सपायरी कब है, एक्सपायरी हमारी है कल, कल का दिन एक्सपायरी है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है कल का दिन। और यहाँ पे देखिएगा, अगर आप ट्रेड यहाँ पे, चलिए यहाँ पे नहीं ले पाए तो अगर आप यहाँ पे ट्रेड लेते हो, इस जगह पे अगर आपने ट्रेड लिया और ये मोमेंटम अगर आपने कैप्चर कर लिया, एंड यहाँ पे आपका जिस, जिसमें भी आपने एंट्री किया वो फोर्टी रुपीज़ का होगा या फिर सेवेंटी रुपीज़ का होगा, जो भी होगा, जो भी उसका वैल्यू होगा, अगर आपने उसमें परचेस कर लिया एंड ये इतना फास्ट मोमेंटम है कि ये फोर्टी रुपीज़ वाला आपका सीधा सीधा यहाँ पे वन हंड्रेड एंड एटी से लेकर के टू हंड्रेड एंड सेवेंटी सेवन का हाई लगा सकता है। इतना ज़्यादा पावर इसके अंदर होता है, लेकिन कब, एक्सपायरी वाले दिन, ठीक है, ये बात ध्यान रखना, एक्सपायरी वाले दिन ही ये मोमेंट आपको मिलेगा, बाकी के दिन कभी ये मोमेंट आपको नहीं मिलने वाला। उसके साथ में अगर ये एंडिंग वाले मोमेंटम में आपको मिल रहा है एंड ये इन द मनी हो गया है, तो फिर ये 40 वाला यहाँ तक आते आते 180 नहीं, लगभग यहाँ पे आते आते वो हो जाएगा आपका सीधा 300 प्लस, ठीक है। जितना मोमेंटम आपको मिलेगा उससे ज़्यादा का भी मोमेंटम आपको ऑप्शंस में वहाँ पे देखने मिल सकता है, ठीक है। अब हीरो जीरो के लिए मोमेंटम कैसे होने चाहिए वो मैंने आपको बता दिया। ये जो अपडेट है ये आपको हमारे Free Telegram चैनल में भी हम अपडेट करते रहते हैं। यहाँ पे भी मॉर्निंग में हमने एक अपडेट दिया था, 535 पे हमने अपडेट दिया था, जिसने 750 का हाई लगा दिया है, तो लगभग 250 पॉइंट्स के आसपास का टारगेट हमने इजीली यहाँ पे गेन किया है, ठीक है। ये फ्री टेलीग्राम का चैनल है, अगर आपने इसमें ज्वाइनिंग नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप इसके अंदर आसानी से जुड़ सकते हो Bank Nifty Option Trade में, ठीक है।
अब उसके साथ में आपको एक और चीज़ ध्यान रखने वाली है, अगर आपका हीरो ज़ीरो है, मैं आपको एग्जांपल के लिए बताता हूँ, आपने टेन रुपीज़ का हीरो ज़ीरो यहाँ पे परचेस किया, ठीक है। अब ये टेन रुपीज़ क्या आपका सीधा सीधा हंड्रेड रुपीज़ होने वाला है? तो देखिए कैसे होता है। अगर टेन रुपीज़ आपने यहाँ पे परचेस किया तो मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेगा, यहाँ पे समझो फिफ्टी रुपीज़ है, अब यहाँ से मार्केट ऊपर नीचे करते हुए वापस यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे फोर्टी रुपीज़ है, यहाँ पे नीचे आएगा तो मार्केट यहाँ पे आपका वापस टेन रुपीज़ पे आ जाएगा, फिर यहाँ पे चलते चलते मार्केट ऊपर अगर निकलेगा तो यहाँ पे सेवेंटी रुपीज़ पे आएगा, वापस मार्केट आ जाएगा थर्टी रुपीज़ पे, वापस यहाँ से मार्केट रिवर्सल जा करके सीधा ऊपर आपका हंड्रेड, हंड्रेड एंड फोर्टी भी जा सकता है। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है वो समझने की कोशिश करिए। अब मैंने एग्जाम्पल के लिए टेन लिया, अब आप चाहो तो इसे फोर्टी करिए, उस हिसाब से आपकी वैल्यूज यहाँ पे चेंज हो जाएगी। अब इस एग्जाम्पल का सिंपल मीनिंग क्या है कि आपको ये प्रॉफिट दिलाएगा या नहीं दिलाएगा, इस ये डिपेंड करेगा आपके लॉजिक पे, आपके लॉजिकल लेवल्स पे, आपके होल्डिंग कैपेसिटी पे। अब होल्डिंग कैपेसिटी का मतलब क्या है वो समझो। यहाँ पे दस रुपये पे लिया आपने, ठीक है, अब यहाँ पे वैल्यू आ गई पचास रुपये पे, तो क्या आपने इसे पचास रुपये पे एग्जिट कर दिया? ठीक है, मतलब आपकी होल्डिंग कैपेसिटी कितनी थी कि दस रुपये से पचास रुपये तक आपकी होल्डिंग कैपेसिटी है। फिर वहाँ से वो वापस नीचे आ जाएगा, अब यहाँ पे वापस दस रुपये पे आ जाएगा, तो आपने यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिया, तो अभी आपको खुश होना चाहिए कि आपने एसएल ट्रेल करते हुए आपके प्रॉफिट्स को लॉक कर लिया, नहीं तो वापस वो यहाँ पे आ जाएगा एंड टेन से वो जीरो भी हो सकता है, ठीक है। पॉसिबिलिटी दोनों साइड की है हमारे लिए, इसलिए कहीं ना कहीं तो बुक करना है। मतलब आपने फिफ्टी पे बुक किया, चलिए अच्छी बात है। अगर आपकी होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा है, आप मार्केट में यहाँ तक भी सस्टेन कर गए, यहाँ पे सेवेंटी पे आ जाएगा तो आपका प्रॉफिट डेफिनेटली बढ़ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे भी आपने होल्ड किया, वापस थर्टी पे आएगा मार्केट, तो आपको जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे होगा एंड एंडिंग में कहीं ना कहीं वो ऊपर जा सकता है। ये हाई पॉसिबिलिटी चांसेस होती है हीरो जीरो की। यहाँ पे दो ही ऑप्शन है हीरो जीरो में, एक तो आपका ये दस रुपये वाला हो जाएगा जीरो रुपीज़, या फिर ये दस रुपये वाला हो जाएगा seventy, hundred, one twenty, one forty, fifty, जैसे भी मार्केट जाएगा उस हिसाब से। अब एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, हीरो जीरो जब भी आप परचेस करोगे, ठीक है, देखो सबसे पहले चीज़ तो ये Free Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए। हीरो जीरो परचेस करना मतलब ईजी काम नहीं है, उसमें बहुत लॉजिक आपको यूज़ करना पड़ता है, बहुत फास्ट रहना पड़ता है। देखिए ये Free Telegram चैनल का लिंक है, ये bank Nifty option trade Telegram पे जाइए, ठीक है, एंड वहाँ से आप इजीली इसके अंदर ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक रखा हुआ है, तो वहाँ पे जाकर के भी आप इसके अंदर ज्वाइन कर लीजिए। अब हीरो जीरो का मैं आपको लॉजिक समझा रहा हूँ। हीरो जीरो, हीरो जीरो अगर आप कुछ इस तरीके से लोगे, ये वाली मोमेंट में आप अगर आप हीरो जीरो लोगे तो डेफिनेटली जो आप दस पे परचेस करोगे ना, यहाँ पे आते आते वो आठ हो जाएगा। भले ही मार्केट के साथ में चल रहा है लेकिन उसका वैल्यू डीके हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारा मार्केट क्या है, साइडवे हो गया है।
तो साइडवे मार्केट में हीरो ज़ीरो आपका ज़्यादा चांसेस है कि ज़ीरो हो ही जाएगा। लेकिन अगर आपके मार्केट का मोमेंटम फास्ट मिल रहा है उस दिन पे, इसलिए क्या होता है कि हीरो ज़ीरो हम कितने में लेते हैं, ten rupees, twenty rupees, forty rupees. अगर गया तो अच्छी बात है, अगर नहीं गया तो ज़्यादा से ज़्यादा कितना लॉस होगा, चालीस रुपये का, चालीस रुपये दे सकते हैं मार्केट को, उत ज़्यादा कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो उस हिसाब से अब देखिए, अगर आपको ये मोमेंट कैप्चर हो गया हीरो ज़ीरो वाले दिन, तो ये मोमेंटम ही बहुत ज़्यादा फास्ट है, यानी इसके अंदर फिर आपका हाई चांसेस हो जाता है, हाई चांसेस होता है। ये देखिए, ये तो 700 पॉइंट्स का मोमेंट है, मतलब अगर एक्सपायरी वाले दिन आपको ऐसा मोमेंटम मिल गया, आपने यहाँ पे दस रुपये का परचेस कर लिया, तो डेफिनेटली इसको कितना होना है, हंड्रेड से भी ज़्यादा का ये हो ही जाएगा। या फिर चालीस रुपये अगर लेते हो तो वो सीधा सीधा तीन सौ का भी हाई क्रॉस कर देगा यहाँ पे। तो जितना आपका रिस्क मैनेजमेंट है उस हिसाब से आप एंट्री यहाँ पे प्लान कर सकते हो, ठीक है। अब बड़े मोमेंटम कैसे मिलते हैं, हाँ आप छोटे मोमेंट को भी कैप्चर कर सकते हो। जैसे यहाँ पे एंट्री कर रहे हो तो यहाँ पे एग्जिट कर दिया, ये भी अच्छा खासा मोमेंटम आपको यहाँ पे मिल सकता है। लेकिन ऐसे मोमेंट अगर आपको लग रहा है कि मार्केट भाई स्लो हो रहा है, मार्केट ज़्यादा घूम नहीं रहा, तो तुरंत एग्जिट कर दो, मार्केट में से तुरंत एग्जिट कर दो। अगर दस रुपये पे लिया है एंड अगर आपका वैल्यू आठ रुपये हो रहा है तो बस दो रुपये का लॉस लो, ठीक है। मतलब पूरा दस का दस जीरो होने तक वेट नहीं करना है, ये दो रुपये का लॉस ले लो एंड अगर आपको यहाँ पे वापस मोमेंट मिल रही है तो यहाँ पे एंट्री करो, री एंट्री, मतलब बस टू रुपीज़ का लॉस लेके री एंट्री करो यहाँ पे दस रुपये पे, तो ये वापस आपको मिल जाएगा, अच्छा खासा मोमेंट यहाँ पे मिल जाएगा तीस चालीस रुपये का। तो ऐसा मोमेंट आपको कैप्चर करना है एंड वो भी फास्ट कैप्चर करना है, ठीक है। और ये मोमेंटम देखिए, ये वाला मोमेंट काफ़ी बढ़िया है हीरो जीरो के लिए, ये वाला मोमेंट काफ़ी बढ़िया है। स्लो मोमेंट नहीं चाहिए, मोमेंट कैसा चाहिए, फास्ट चाहिए, ठीक है। और यही हीरो जीरो के बारे में जो हमने लाइव मार्केट्स के अपडेट होते हैं वो भी हम यहाँ पे अपडेट कर देंगे। और आज का भी मार्केट काफ़ी बढ़िया से चल रहा है, ट्रैपिंग वाला मोमेंटम चल रहा है मार्केट्स के अंदर, कहीं ना कहीं हीरो जीरो का भी अपडेट आपको यहाँ पे मिल जाएगा फ्री टेलीग्राम में, प्रीमियम टेलीग्राम में, ठीक है। तो यहाँ पे फ्री टेलीग्राम में आकर के फटाफट आप ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो का जो टेलीग्राम का लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टोटली फ्री टू ज्वाइन है, ठीक है। एडवांस अपडेट के लिए प्रीमियम भी ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको फ्री पसंद आता है तब प्रीमियम के बारे में सोचना, ठीक है। चलिए बाय बाय।